ये जो छोटा सा पौधा आपको सामने दिख रहा है दोस्तों, ये Madhukamini का पौधा है और जितना ही देखने में ये पौधा खूबसूरत है उतनी ही ज़्यादा खुशबू इसके फूलों में होती है। ये एक छोटा सा पौधा आपके पूरे गार्डन को महकाता रहेगा जब तक इसमें फूल बनते रहेंगे। तो अगर आपने अपने गार्डन में इस पौधे को नहीं लगा रखा है तो अभी बहुत ही सही समय है बारिश का मौसम, जिसमें आप इस पौधे को नर्सरी से ले आके अपने गार्डन में लगा सकते हैं। अगर आपको पौधा नहीं मिल रहा है, कहीं से कटिंग मिल जाती है तो आप इसकी कटिंग ले आके लगा सकते हैं, बहुत ही ईजिली प्रोपेगेट हो जाती है इस मौसम में। तो आइए हम अपने टॉपिक पे आते हैं, इसकी केयर के बारे में, इसकी प्लेसिंग कहाँ रखनी है, कैसे रखनी है और कैसे इसकी केयर करनी है कि सालों साल ये पौधा हरा भरा बना रहे और साथ में इसमें ढेर सारे फूल आए। पहले मैं आपको इस पौधे की कुछ खासियत बता दूं। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, ये पौधा आप ज़मीन में या गमले में कहीं भी लगा सकते हैं। गमले में लगाना चाहते हैं तो इसकी आप कटिंग प्रूनिंग करते रहेंगे तो पौधा अच्छे से बूसी शेप में बना रहेगा और खिलता रहेगा, खूब ढेर सारे फूल आएंगे। अगर आप ज़मीन में लगाना चाहते हैं तो ज़मीन में लगा सकते हैं, एज अ बूसी प्लांट इसको काट छाट के तैयार कर सकते हैं या सजावट के तौर पे भी इस पौधे को यूज किया जाता है, जिसमें आप इसकी कटाई छटाई करते रहेंगे तो जिस शेप में चाहेंगे उस शेप में आपका ये पौधा रेडी हो जाएगा। आप चाहें तो इसे रेलिंग पे या फिर कहीं फैला भी सकते हैं। क्रीपर की तरह ये पौधा बेलनुमा फैलता भी है, तो जैसे भी आप इसको शेप देना चाहें दे सकते हैं। दूसरा बताऊं मैं, ये पॉलिनेटर्स को बहुत ही आकर्षित करता है। हनी बीज या और भी जो पॉलिनेटर्स होते हैं वो इस पौधे की तरफ आकर्षित होते हैं और आपके गार्डन में इस पौधे के रहने से फ़ायदा ये होता है कि पॉलिनेटर्स आते रहते हैं तो जो आपके और भी चीज़ें और भी प्लांट्स हैं उनमें जो है पॉलिनेशंस होते रहते हैं। तो एक दूसरा फ़ायदा जो बड़ा फ़ायदा है पॉलिनेटर्स को आकर्षित करना, तो इस वजह से भी इस पौधे को आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाइए। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी प्लेसिंग की। इसे फुल डे सनलाइट में रखिए जहां आपको पूरे दिन की धूप आती हो। पौधा जो है पूरे दिन की धूप में अच्छे से ग्रो करता है और उसमें अच्छे से इसमें फ्लावरिंग भी होती है। अब दोस्तों मैंने जो इस पौधे को लगा रखा है ये 12 इंच के प्लास्टिक पॉट में लगा रखा है। 12 इंच का पॉट इसके लिए सफिशियंट है। साथ में जो इसमें हम मिट्टी बनाते हैं वो ड्रेनेज सिस्टम उसका काफ़ी अच्छा होना चाहिए, पानी होल्ड नहीं होना चाहिए। तो मैंने जो मिट्टी बनाई है दोस्तों उसमें 50% गार्डन सॉइल है, 30% कंपोस्ट है। कंपोस्ट आप काउडंग कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट कोई भी ले सकते हैं। साथ में 10% कोकोपीट और 10% रेत है। इन चीज़ों को मिला के हमने ये मिट्टी बनाई और उसमें इस पौधे को लगाया है। ढेर सारे फूल लेते रहने के लिए पौधा लगाने के बाद जब उसमें आपको कलियां दिखने लग जाएं तो जो आगे कंपोस्ट मैं बता रहा हूँ वो आप इसमें ज़रूर यूज डालिए। जो कंपोस्ट मैं बता रहा हूँ दोस्तों, इसमें देखिए हम पहले नंबर पे लेते हैं गाय के गोबर की खाद। आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं जो कि नाइट्रोजन देता है और नाइट्रोजन से पौधे की जो ग्रोथ होती है वो बूस्ट होती है। साथ में हम मिला रहे हैं एक मुट्ठी इसमें नीम खली और एक मुट्ठी बोन मील। नीम खली माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ साथ एंटी फंगल का भी काम करता है और बोन मील में कैल्शियम साथ में फास्फोरस मिलता है जो कि पौधे को जो मजबूत बनाता है, रूट को स्ट्रांग बनाता है और हेल्दी रूट हेल्दी पौधे के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सीविड का, जो कि मिट्टी को बूस्ट करता है, उसकी कार्य क्षमता को बढ़ाता है।
तो जो कंपोस्ट हम देते हैं उसे ग्रहण करने के लिए मिट्टी का रिचार्ज होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये चारों चीज़ों को मिला के हम इस बारह इंच के पॉट में दो मुट्ठी इस कंपोस्ट का यूज करेंगे। पर देना कैसे है, उससे पहले आपको गुड़ाई करना बहुत ही आवश्यक है। गुड़ाई करके हम इस पौधे की जो साइड की मिट्टी है उसे स्टेम के पास कर देंगे और साइड साइड में हम कंपोस्ट देंगे। ऐसा क्यों करते हैं? कंपोस्टिंग हमें साइड साइड में इसलिए करनी होती है क्योंकि जो फीडर रूट्स होते हैं दोस्तों वो बाहर की तरफ निकले होते हैं और जो हम कंपोस्ट देते हैं वो थोड़ा हीट पैदा करता है। तो मेन स्टेम के पास कंपोस्ट नहीं देना चाहिए क्योंकि हीट पैदा होगा तो स्टेम को जो है नुकसान होगा, मेन स्टेम को। फीडर रूट के पास जब हम कंपोस्टिंग करते हैं तो फीडर रूट को डायरेक्ट कंपोस्ट मिलती है तो वो जल्दी से उसका ग्रहण करना शुरू कर देते हैं, उसका असर जल्दी दिखता है। और दो मुट्ठी कंपोस्ट हम इस 12 इंच के पॉट में देंगे और देने के बाद इसे हम मिट्टी से वापस से कवर कर देंगे। मिट्टी से कवर करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि मिट्टी से कवर करने के बाद कंपोस्ट जो हमारा वो डिकम्पोस्ट होता है और जल्द जो रूट्स होती हैं उन्हें आसानी होती है उन्हें ग्रहण करने में। तो इस प्रकार से हमने इसे दे देना है। और देने के बाद अगर आपकी मिट्टी गीली नहीं है, चूँकि मेरा पौधा बारिश में रखा हुआ था तो उसमें आ, मिट्टी गीली है, हम इसमें वाटरिंग नहीं करेंगे। अगर मिट्टी गीली नहीं है तो आप वाटरिंग कर दीजिए और वाटरिंग करके इसे आप छोड़ दीजिए। 10 से 15 दिन में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों मैं एक चीज़ बता दूं कि आ, मैंने अभी तक दो ढाई साल पुराना मेरा ये पौधा है, मैंने इस पर किसी भी प्रकार की कोई बीमारी नहीं देखी है, ना ही किसी इन्फेक्शन का अटैक वो इन्फेक्शन देखा, ना कोई किसी पेस्टिसाइड का अटैक देखा है। पर अगर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है या प्रिवेंटिव मेथड पे आप इस पर स्प्रे करना चाहते हैं, प्रिकॉशन लेना चाहते हैं, तो आप महीने में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे कर दीजिए, जिससे कि जो इन्फेक्शन हो या जो बीमारी इसमें हो रही हो वो ख़त्म हो जाए। पर जो पॉलिनेटर्स को ये आकर्षित करता है, पॉलिनेटर्स को आकर्षित करता है, उन्हें कोई नुकसान हार्म ना पहुंचे। तो नीम ऑयल बहुत ही बेस्ट होता है, पॉलिनेटर्स को वो कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं इस पर। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको उसमें अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई सवाल या सुझाव आपके पास हो तो हमें लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।